डिर्क हाइडश्वागर को आर्कटिक महासागर खूब भाता है। जर्मनी के डिर्क नॉर्वे के उत्तरी इलाके में 12 साल से रह रही हैं। वह सैलानियों को सागर किनारे रूसी सीमा के पास मौजूद जगहें दिखाने ले जाते हैं। इन सैलानियों के लिए उन्होंने एक नज़ारा सागर की तलहटी से निकाला है। इसके लिए एक दिन पहले ही उन्होंने 180 मीटर की गहराई पर जाल डाला था। ये केकड़े अपने स्वाद के लिए दुनिया भर में मशहूर हैं, लेकिन क्या दर्जनों केकड़ों तक पहुँचने के लिए महज एक दिन काफ़ी है? हालाँकि केकड़े इकोलॉजी के लिए एक समस्या भी बन रहे हैं।
पानी में कूद कर देखिए, केकड़े आपको खा जाएँगे। हमारे आसपास हर तरफ केकड़े हैं।
किंग क्रैब्स कहे जाने वाले इन केकड़ों से उत्तर में आर्थिक रूप से स्थिर नॉर्वे में वो समृद्धि आई है जिसके बारे में सोचा नहीं गया था। इनमें मछुआरों का सुदूर गाँव बुगोयनेस भी शामिल है। उन्नीस सौ नवासी में यहाँ के निवासियों ने अपना गाँव बेचने के लिए विज्ञापन डाला। युवा यहाँ से जा रहे थे क्योंकि गाँव में कोई रोजगार नहीं था। अब गाँव में फिर से चहल पहल है, जहाँ बेड एंड ब्रेकफास्ट से लेकर आपको रेस्तरां और बार भी मिल जाएँगे। लेफ इंगेला उन शुरुआती मछुआरों में शामिल हैं जिन्होंने बुगोयनेस के पास समंदर में इन केकड़ों की प्रवासी प्रजाति की खोज की। सोवियत रिसर्चरों ने इन्हें 1950 के दशक में बेरेंट सागर में डाला था। हालाँकि इंगला को जब इनके जाल में यह विशाल केकड़ा मिला, तब उसके बारे में नहीं जानते थे।
सबसे पहले जो केकड़े हमने पकड़े उसका वज़न 10 से 12 किलो तक था। हम बिल्कुल हैरान रह गए। अगर हमें केकड़ा नहीं मिलता तो हमारे गाँव में ना मछलियाँ होती और ना नाव। अगर होती भी तो दो तीन, लेकिन हमारे पास 50 से 60 हैं।
इन बाहरी केकड़ों में हुई भारी वृद्धि मछुआरों के लिए वरदान बन गई। हालाँकि नॉर्वे के पर्यावरणवादी और वैज्ञानिक चिंतित हैं। केकड़े सब कुछ खा जाते हैं। ऐसे में यहाँ के घरेलू इकोसिस्टम को खतरा पैदा हो गया है। ये केकड़े अब दक्षिण की तरफ दूर दूर तक मिल रहे हैं।
Tålegrensa for larven, altså
हमने देखा है कि केकड़े पानी के तापमान में 18 डिग्री सेल्सियस तक खुद को अनुकूलित कर लेते हैं।
tåler de, og vi har faktisk fått overlevelse av larver grader. Og da er du i Middelhavet.
इसका मतलब है कि वो भूमध्य सागर में भी जिंदा रह सकते हैं।
Områder ser vi at det er betydelige endringer i dyresammensetninga i bunnsandfjorden som er betydelig.
जहाँ कहीं भी ये केकड़े बस जाते हैं, वे वहाँ के दूसरे समुद्री जीवों को खत्म कर देते हैं।
Store individer av arter som muslinger, sjøstjerne, slangestjerne og en del andre arter er helt borte.
घोंघे और स्टारफिश की प्रजाति तो पूरी तरह से गायब हो गई है।
मॉन्स्टर क्रैब या किंग क्रैब कहे जाने वाले इस केकड़े का कोई प्राकृतिक दुश्मन नहीं है। मछली पालन विभाग के अधिकारियों ने इनकी आबादी को नियंत्रित करने के लिए इसे पकड़ने का कोटा बड़ी उदारता से तय किया है।
डिर्क हाइडश्वागर अपने मेहमानों को जो परोस रहे हैं, वह थोड़ी देर बाद ही उनकी रसोई में आ गया है। नहीं तो यह यूरोप और एशिया के सिर्फ बेहतरीन रेस्तराओं में ही मिलता है। Norway दुनिया भर में 2000 टन से ज़्यादा केकड़ों का निर्यात करता है। केकड़े का लजीज मांस स्थानीय लोगों और सैलानी दोनों को खूब पसंद है। Norway के प्रशासन के लिए यह संतुलन बिठाने की कार्रवाई है। वे केकड़ों की आबादी को बचाए रखना चाहते हैं जो इलाके में खूब कारोबार ला रहा है। दूसरी तरफ इनका खूब विस्तार भी नहीं होने देना चाहते। उत्तरी Norway के लोगों को उम्मीद है कि यह कमाई का जरिया लंबे समय तक चलता रहेगा। इन लोगों ने किंग क्रैब का पहले से ही स्मारक भी बनवा दिया है।